प्रित्वी के सबसे महान नदियों में से एक गंगा जो जिन्दगी देती है प्रित्वी के कुछ सबसे ज्यादा अबादी वारे इलाकों को यहां इसे एक देवी माना जाता है और यह लाखों लोगों के लिए धार्मिक्ता का स्रोत है भारत के उत्तर में हिमाले परवत से निकल कर गंगा नदी 2510 किलो मीटर का सफर तेह करके बंगाल की खाड़ी में समा जाती है गंगा के किनारे भारत के कई पवित्र दीर थे हैं गंगा का ये बेमिसाल सफर जल धाराओं का ऐसा ताना बारा है जो तरह खंडरा जिके गड़वाल इलाके के हिमाले से शुरू होता है गंगा और इसकी सहाइक नदियों का यहां के एको सिस्टम के फल्ले भूले में बाहा हाँ है हिमाले के संचल में अध्यात्म, अध्यात्म, अध्वेंचर और प्राचीन संस्कृती का संवर्म है गंगा गंगा हिमाले डिसेंट हिमाले संसार की सबसे उची पर्वतमाला ये पर्वतमाला अफ़वानिस्तान के उत्तर पश्चिम में शुरू होती है और पाकिस्तान, भारत, नेपाल और भूटान से होते हुए चीन तक फैनी है हिमाले को प्रिथ्वी का तीसरा ध्रू भी कहा जाता है ताजा पानी की बर्व के इससे बड़े अंबार सर्फ उत्तरिया और दक्षनी ध्रूमों पर ही है हिमाले की बर्व पिखलने से बना पानी एशिया के तीन अरव लोगों के जीवन का आधार है भारक के उत्तरी राज्य उत्तरा खंड के गणवाल इलाके वे हिमाले के पहाड भारत और तिब्बक के बीच एक कुद्रती सरहत बने खड़े है इन्ही पर्वत शिखरों से निकलता है गंगोत्री ग्लेशियर और इसके पीछे हैं आस्मान को चूनता शिवलिंग शिखर प्राचीन हिंदू पुराणों में पहाड संहार के देवता महायोगी शिव के प्रतीक है ये पर्वत माला प्रित्वी के जिस हैसे पर है उसे देव ढूमी या देवताओं के रहने की जवे कहा जाता है गंगा की कहानी यहीं से शुरू होती है गंगोत्री ग्लेशियर अचारक सामने आई ठोस नेली बर्फ की दिवार से टकरा कर पिखल जाता है कहते हैं इस ग्लेशियर का मुहाना गौमाता के मूँ से मिलता है होता है और इसलिए इसे गौमुख कहा जाता है यहीं ठोस बर्फ से एक जलधारा प्रकट होती है जिसे भागी रथी कहा गया यह गंगा ही है जो अपने स्रूत पर पौनाणिक राजा भागी रथी कहा लाती है ग्लेशियर के आसपास दोर दोर तक सब सुनसान है यह एक बेरहविला का है यहां सर्फ सक्ट जान ही जी सकते है जैसे कि यह नेली भेड या भरन देखिए चारे की तलाश इन्हें किनों चाईयों तक ले आई है और यह तिबदी स्नो कॉप भी तो इसलिए यहां भटक रहा है यह बखू भी जानता है कि जल्द ही यहां सर्दियां शुरू हो जाएंगी और यहां जीना और भी दुश्वार हो जाएगा लेकिन सर्द पशुपक्षियों नहीं नहीं इन्सान ने भी इन मुश्किल हालात में जीना सीख लिया है यहां समुद्र स्थर से करीब 4000 मीटर की उचाई पर सुबह की दूप में भी जमा देने वानी ठंड़क होती है लेकिन ये योगी ऐसी ठंड़ में भी कपड़े उतार कर आनंद लेते हुए गंगासनान कर रहा है और भारत की प्राचीन योग बरंपरा को अब तक निवा रहा है ये योगी प्रथम योग गुरु भगवान शिव की पूजा शिवलिंग शिखर को जल चड़ा कर करते है इस योगी ने अब इस निर्जन हिमाले को ही अपना घर बढ़ा लिया है परमात्मा को पाने के लिए योगी महीनों तक नहीं बरसों तक हिमाले में रहते है वैसे लोग यहां कुछ एक दिन की साथना करने भी आते हैं भगवान शिव के भक्तों में से ज्याद अतर भक्त भारक के बड़े शहरों से आते हैं नए जमाने की अंधी दोड से राहत की चाह उन्हें वहां से दूर हिमाले की गोद में खीच लाती है ऐसी जगे पर आकर रखता है जैसे हमें एक बार फिर से प्रक्रती से जुड़ गए हैं इन उचे उचे पहाडों की च्छाओं में खड़े होकर हमें बौनेपन का एहसास होता है मैं एक हरसे से एक बड़े शहर में रह रहा हूं लेकिन वहां मुझे हमेशा खालीपन का एहसास होता है हमेशा एक कमी सी कलती है कि मैं प्रक्रती से दूर दी गोव्मुक के हाला ऐसे नहीं है कि वहां को इस धाई भावन बनाया जा सके यहां आने वालों को बस योगी जी की इस कुटियां से ही काम चलाना होगा यह जगे ही ऐसी है कि धार्मिक पिचार अपने आप मन में आते हैं क्यूंकि अगर परमात्मा से लौ लगानी हो तो सबसे पहले दुनिया से कटना जरूरी है और गौमुक तो है ही ऐसी जगे जहां लगता है कि हम परमात्मा की शरण में पहुँच गई है मैं एक भारती हूँ मैं गंगा के महत्व को जानना और देश की इस जीवन रेखा को समझना चाहता हूँ इसनिये मैं गौमुक आया हूँ क्योंकि गंगा यही से निकलती है गंगा जन्दगी और जीने के जोश का इतना बड़ा जरिया है कि मुझे लगा यहां आकर मैं भी अपने आपको कुछ और जाननूगा और खुद को समझ भी दूँगा गंगा जहां से शुरू होती है उसके आसफास कई जाने माने योग गुरू योग की शिक्षा दिक्षा देते रहे है योग के साध़क आज भी प्रेरण लेने यहां आते है दरसर योग का मतलब है इश्वर से जोड़ जाना योग का मार्ग अपना कर अपने आपको पहचानने की परंपरा बहुत पुरानी है जिसके लिए एक तीर थी सबसे सही जगह है यहां आते ही आपके तन्मंग की लए ताल बदल जाती है आप खुद हमेशा के लिए बदल जाते हैं जैसे जैसे वक्त बीता गौमुक की जगह बदल गई ग्लोबल वामिंग के कारण गंगोतरी ग्लेशियर का आकार काफी घंड चुका है सत्रमी सदी के आखरी बरसों में यहां पहली बार जो साइंटिफिक रेइनिंग्स ली गई थी उनके मताबिक गंगा जहां से वहना शुरू होती है वो स्थान बदल चुका है अब इस विशाल गाटी में उस बर्फ का बस जरा सा ही हिस्सा बचा है जिससे कभी यह पूरी गाटी ढकी रहा करती थी प्राचीन शास्त्र बताते हैं कि इस बिलेश्चर का मुहाना या गाउमुख कभी 18 किलोमीटर चौड़ा हुआ करता था आज हम जिसे गंगोत्री कहते हैं वहाँ शायद कभी गाउमुख रहा होगा यह मंदर यहां आठमी सदी में बनाया गया था हालां कि गंगोत्री तीर्थ तो सद्यों से ही था हिंदू पुराणों के अनुसार अपने पूरवजों को मुक्ति दिलाने के लिए राजा भागिरत ने कड़ी तपस्या की और हिमाले की बेटी गंगा को स्वर्ग से धर्ती पर उतार लाए लेकिन धर्ती में इतनी शक्ति नहीं थी कि वो स्वर्ग की स्वर्वी के तेज बहाव को सभाल सके फिर भागिरत की प्रार्थना पर भगवान शिव ने गंगा की तेज बहाव को अपनी जटाओं में सभाल लिया शिव की जटाओं में उलजने से गंगा के बहाओ की तेजी कम हो गई और फिर प्रित्वी पर उतर कर उसकी पवित्र धारा ने भागिरत के पूरवजों का उतार कर दिया आज के भारत में भी गंगा जल की पवित्रता को लेकर हिंदूं के मन में वही श्रण्धा और आस्था है गंगा का संबंद अध्यात्मित्ता और धार्मिक रीती रिवाजों से है जिनकी शुरुआत यहां गंगूत्री के घाटों से होती है इस कड़कड़ाती ठंड का सामना करते हुए कुछ तीय थियात्री रात की अंतिवा आर्ती करने भी यहां पहुच ही जाते है और यह आर्ती तो उस शांदार रिष्टे की शुरुआत भर है जो गंगा का अपने भक्तों के साथ हुआ करता है गौबुक में गंगोत्री ग्लेशियर से निकलने के बाद भागी रती जो आगे जाकर गंगा बनती है पहाडों की ढलाने लांगती हुई आगे बहन निकलती है इसके पूरम में कहीं दूर एक और नदी बहती आ रही है ये है भागी रती की बहन अलक नंदा और माना जाता है कि ये भी भगवान शिव की जटाओं से निकलती है और गौबुक की ही तरह अलक नंदा गहटी भी भगवान शिव की शरण यानि नेल कंट शिखर के साय में सास लेती है लेकिन इसके तट पर बना मंदर श्यव के उस रूप का नहीं है जो संसार का नाश करता है पुरान कथाओं में पूरी स्विष्टी के पालनहार भगवान विश्णु के यहां तपस्या करने का वर्ण अनाता है यहां भगवान विश्णु को बदरी विशाल यानि प्रमुक देवता के नाम से जाना जाता है बदरी नात भारत के चार सबसे महत्तुपूंग तीर्थों में से एक है धार्मिक हिंदुों के लिए जीवन में कम से कम एक बार बदरी नात जी के दर्शन करना ज़रूरी है ऐसा विश्वास है कि ये मंदर ठीक वहीं बनाया गया है जहां कभी भगवान विश्णु ने सेंक्रों साल तपस्या की थी पुरान कथाओं के नुसार जब भगवान विश्णु तपस्या कर रहे थे तब उनकी पत्नी देवी लक्ष्मी ने उन्हें चाया देने के लिए खुद को एक प्रेड के रूप में बदल लिया था उस्थान पर आज भी गर्म पानी के कुछ कुंड मौजूद है जो तक्त कुंड कहलाते है तीर थ्यात्री पहले इंग गर्म पानी के कुंडों में स्थान करते है और उसके बाद ही मंदर में प्रवेश करते है कहते हैं जिस पेड की छाओं में भगवान विश्णू ने तपस्या की थी उसका कुछ बचाववा भाग आज भी मुख्यकुंड में एक खोखली जगे में मौजूद है इस धार्मिक स्नान के दौरान इस खोखल में हाथ डाल कर उस पवित्र पेड को छूने का बहुत महत्व है बदरीनाथ एक बहुत प्राची इंतीर्थ स्थल है लेकिन इसे इतिहास में एहमियत मिली आठवी शताब्दी में आकर ये वो समय था जब हिंदू समाज के सुधारग आदी शंकराचारे ने भारत के चारू कुनों में हिंदुत्व का एक एक केंद्र या धाम स्थापित किया इसका उद्देश था सभी आस्थावानों को एक सूत्र में बाधना इसके लिए उन्होंने उत्तर भारत के धाम में दक्षन भारत के नमबूदरी ब्रामणों और दक्षन भारत के धाम में उत्तर भारत के पुजारियों को नियुक्त कर दिया ये परंपरा आज भी जारी है बद्रीनाध धाम के मुख्य पुजारी दक्षन भारत के केरन राजे से है यहां पूरे भारत से तीर्थी आत्री आते है इन में दक्षन भारत के भी बहुत से तीर्थी आत्री है जो लगभर तीन हजार किलो मीटर का लंबा सफर दै करके यहां पहुँचते है मैं दक्षन भारत से आया हूँ मैंगलोर से जो सम्भूद्व तटपर है और जहां काफी हुमिलिटी और गर्मी रहती है जबकि यहां पारा जीरो के आसपास है फिर भी अपनी आस्था के बल पर हम इतनी दूर आही गए है यहां अगर लगता है कि हम इश्वर के करीब है सरफटो प्रिशन करते हैं गर्मी फटम होने वाली है और स्थानी है कि कौशिश है कि सीजन ख़त्र होने से पहले ज्यादा से ज्यादा पैसे कमाने यह वाल रहता है जोग है इस तीर्थ स्थान की वज़े से यहां बहुत से लोगों को रोजगार मिलता है मंदर की दिवार के साथ साथ बैठे फूल वाले भगवान विश्णू पे चढ़ने के लिए तुलसी दल और फूलों की मानाईब बनाते रहते हैं बदरी नात की पहचान इस पवित्र मंदर से ही है यहां आस्था और कारोबार एक साथ भलते भूलते हैं बाकी शहर में या तो होटलों की भरमान है या आश्रमों की जो की गर्मियों में घचा घच भर जाते हैं लेकिन साल के बाकी महिनों में बिल्कुल खाली पड़े रहते हैं लेकिन कुछ लोग सर्दियों की भारी बर्फ में भी यहां से कहीं नहीं जाते मंदिर के उपर एक पहाड़ी गुफा में रहते हैं बर्फानी बाबा बर्फानी बाबा ने दुनियादारी को त्याग लिया है और अपनी मर्जी से एक तपस्वी का मुश्किल जीवन अपना लिया है बुतियां इतनी अच्छी अच्छी होती है, साधना में हमें इतना प्रकृति होती है, जो हम यह सब ही कहने की चीज नहीं है, यह से बताने की चीज नहीं है, वो स्वेम की करके दिखाने की चीज है, हाँ ठंड लगती है, क्यों नहीं, यह सरीर है, प्रकृति की सरीर दिया यह बाबा किसी तरह 12 साल से हिमाले की जबरदस थंड को हरा कर अब तक जीते जाते है यहां भक्त हर साल मनाये जाने वाले उत्सों के आखरी हिस्से की तैयारियों में लगे है ऐसा बहुत कम बार होता है जब भगवान विश्णु की मूर्ती मंदर के भीतर से बाहर निकाली जाती है आज शुरू हो रहा है माता मूर्ती उत्सव वो समय जब भगवान विश्णु को उनकी माता से मिलाने ले जाया जाता है मौता मूर्थी यहां का एक विशेश आकरसक मिला है और इसके लिए लोकर लोग तो वितांत उस मेले में समय रहना चाते हैं मंदर के इस नगर में आज बहुत बड़ा दिन है मंदर के मुख्य पुजारी छै महीने मंदर के अंदर ही रहते हैं यानि आज भगवान विश्न के साथ-साथ ये भी मंदर से बाहर आएंगे ये सभी भगवान की सीमा को छोते हुए आखरी भारतिय गाउं माना की तरफ जा रखे है ये अलक नंदा घाटी तक चल कर जाएंगे जहां के हर पहाण और गाउं का वरणन आख को पौरणिक कथाओं में मिलेगा ये भग तो उसी रास्ते से जा रहे हैं जहां से स्वर्ग तक जाने के लिए कभी पांच पंड़ाउं गुजरे थे वो गुफा भी यहां से ज्यादा दूर नहीं है जहां कहते हैं के महाभारत लिखी गई थी धार में कास्ता वाले हमारे देश में सदिया गुजरने के साथ साथ कथाओं का रूप भी बदलता रहा कुछ चूटता रहा और कुछ जोडता रहा जो सचमुच हुआ और जो शायद हुआ उनके मेल से बनी नहीं कथाए भगवान जब यहां तपश्या के लिए हैं तो इनकी मा साथ माई माता मूर्ती माणा में और भगवान बनीनात में तपकन लगे तो माता जिने का एक दिन मारे पास मिनना चाहिए बस्वर में भगवा इस तरह से ये नई फसल की खुशीकाय को उत्सव भी माना जा सकता है। यहां आपको अलग-लग तरे के लोग निज़र आएंगे जिन्हें उनके चेहरों मोहरों और पोशाकों से साफ पहचाना जा सकता है। एक अनूठा संगम है जिसमें भगवान बदरीनात की भक्ती और प्रेम के कारण एक सूत्र में बंधे पूरब पश्चे मुत्तरदक्षन सभी दिशाओं के भारतिय श्रमल है। उची पहाड़ी चोटियों पर सर्दियां शुरू हो चुकी है। मौसम की पहली बर्फ गिरते ही पूरा बदरीनात खाली हो जाएगा। बस कुछी लोग यहां रह जाएगे। जब गड़वाल हिमाले में ग्लेशियस पिखलते हैं तो भागी रथी और अलग नंदा नदियों का जन्म होता है। और इनसे ही जन्म लेती है भारक की सबसे पवित्र नदी गंगा। यह नदियां गंगोत्री और बदरीनात से नीचे उतरती हैं और उचे पहाडों के बीट से अपना रास्ता बनातिया पहुंचती हैं। हिमाले के निचले इलाकों में फैले हरे भरे जंगलों में। रास्ते बेन में और भी कई बरफीली छोटी बड़ी नदियां समाती जाते हैं। गंगा की कहानी में हर एक नदी की अपनी अलग धो मिता है। हर अगले मोड के साथ गंगा और अलग नंदा में और पानी जमा हो जाता है। धौली गंगा, नंदा किनी, पिंडर, मंदा किनी ये सभी नदियां गंगा मिया मिलती हैं। और ये जहाँ जहाँ मिलती है वो जगे एक तीर्थ बन जाती है लेकिन ये एक लाजू की इकोसिस्टम है कभी-कभी इंसान को लगातार कुद्रक का अपमान करते देखकर मानू गंगा भी उस्से में आ जाती है और उसकी ये नाराज़गी तबाही निकलाती है मौनसून की तेज बारिश से जब हिमाले की नदियों का जलसतर हद से ज्यादा बढ़ जाता है तो बरफीली जھیलों से अचानक करोर लीटर पानी और गाद गंगा वे आकर गिरने लगता है और तब इनसान को लदियों के किनारों को बिना सोचे समझे तबाह करने की ऐसी सजा मिलती है और लदी का ये तहर हजारों लोगों को अपने साथ ले डूपता है खुदरत की ताकत को अंदेखा करने की कीवत इनसान को हमेशा चुगानी पड़ी है पर बाड का पानी उतरने के बाद गंगा शान्त होकर एक बार फिर से अपना वही जीवन देने वाला रूप अपना लेती है पर जड़ के इस मौसम में देखिए यहां चौनाई की कैसी बह्या फसल हुई है और से भी क्या हूब भने है नदी किनारे बसे गाउं के जीवन का अधार यही फसले है गंगा किनारे का ऐसा ही एक गाउं है बागोरी बागोरी जिसे भारत तिब्बत व्यापार मार्क से आने वाले भोटिया लोगों ने बसाया था यहां के घरों की छेतों पर लहराते जड़ों के कारण इसे दूर से ही पहचाना जा सकता है लाल जड़ा मतलब हिंदूओं का घर और पीला जड़ा मतलब बौधों का घर इस गाउं में आपको पश्चिवी हिमाले की लकडी की कलाकारी के कुछ बेतरी नमूने देखने को मिलेंगे कुछ पुराने घरों में खुबसूरत वुड कार्विंग देखने को मिलती है ये बुनकरों और कातने वालों का गाउं है इसलिए सर्दियों का मौसम आते ही सब के सब काम में लग जाते है पिछले कुछ सालों में यहां हिमाले के दूसरे इलाकों से भी लोग आकर बसते रहे हैं बगहोरी के लोगों को देखकर ये साफ लगता है कि इनकी नसल मिली जोगी है हिमालय के निचले इराकों तक आते आते भाहिरती और अलक नंदा के रास्ते करीब आने लगते हैं और उत्तरा खंड के पिहडी गड़वाल जिले में देव प्रयाग में आकर दोनों नदियों का संगम हो जाता है दोनों नदियों के मिलन से बन जाती है गंगा अब तक हम ने जीवन और अध्यात्म के लिए ही लोगों को गंगा के पास आते देखा था लेकिन देव प्रयाग में तरह तरह के लोग गंगा के पास आते हैं संगम किनारे एक रिवर राफ्टिंग टीम गंगा मया से प्राथना करने आई है कि वो तेज धारा में उनकी रक्षा करे हम लोग हर सीजन की शुरुआत में गंगा मया का आशिरवाद लेने के लिए देव प्रयाग आते हैं गंगा दरसल देव प्रयाग में आकर ही गंगा बनती है इसलिए गंगा का आशिर्वाद लेने और उसे धन्यवाद देने के लिए यही सबसे अच्छी जगह है हम लोग गंगा से हमेशा लेते ही रहते हैं पर जब हम उसे पुल चड़ाते हैं तो कि वाओना है कि हम कितने खुशकिसमत हैं जो रोजगार के तौर पर हम रोज गंगा में राफ्टिंग कर रहे हैं साथ ही डर भी होता है क्योंकि हम कुद्रत को चुनौती देने और गंगा की तुफारे धारा से दो-दो हाथ करने जा रहे होते हैं लाखों साल से यहां वहती नदी की तेज जन धारा ने चटानों को काड़ काड़ कर गहरे दर्रे बना दिये हैं ऑक्टोबर के आते आते बारिश का मौसम खत्म हो जाता है और शुरूप हो जाती है राफ्टिंग के शौकिलों की गहमा गहमी अधिया प्रफ्टिंग के अप्सरा थी जिसे तेवर दिखाने के कारण स्वर्ख से धर्ती पर गिर जाने का श्राब दिया गया और वो नदी बन गई मुझे लगता है नदी के जिस इसे में हम लोग राफ्टिंग करते हैं उसमें भी उसका वही तेवर नजर आता है और शायद इसी लिए दुनिया उसकी तरफ खींची भी चलियाती है गंगा के राफ्टिंग स्ट्रेच में कुल 12 तेज धाराओं के मोड है और ये करीब 36 किलो मीटर में फैले है हाथ से तभी होते हैं जब आप गंगा की इजट नहीं करते यानि जब आप इस सच्चाय को स्विकार नहीं करते कि गंगा जान लिवा भी हो सकती है सुरक्षा के लिहाज से हम लोग अपनी हर ट्रिप में एक दोंगी वाले कायकर को भी ज़रूर साथ रखते हैं ताकि अगर कुछ घडबर होने लगे तो वो फॉरण मदद कर सके ये दोंगी वाले ज्यादतर यहीं गंगा किनारे पले बढ़े लोग ही होते हैं गंगा की लहरों को इनसे बेहतर कोई नहीं समचकता शाम ढलने पर गंगा की नारे सुस्ताते ये दुनिया के कोने कोने से आए मनमाजी लोग नदी के उस रूप का आनंद लेते हैं जो सर्फ आध्यात्मिक ही नहीं है यहां से कुछी दूर उगते सुरज के उजाले में नहा रही है गंगा की सहायक नदीर राम गंगा और इसी के किनारे है जिम कॉबिट नैशनल पार्क का मिशाल सब हिमालेंड बायो स्फेर इंडिया के सपनों की अपनी दुकार पावर्ड बाय ब्लू स्टार वाटर प्यूरिफायर्स जूज प्यूरिटी इन असोशियेशन विफ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इंस्टिट्यूट एंड माहिंद्रा एक्स्यूट गंगा की एक और सहायक नदी उंते सुरज की रोशनी में नहाने लगी है उत्तरा खंड के पौडी गणवाल ख्षेत्र से निकलने वाली राम गंगा भी कुछ अलब किस्म के लोगों का तिर्थ है ये है जिम कोबिक नैशनल पार्क भारत के पूरी तरह से संब्रक्षित सब हिमालन फॉरस्स में से एक ये पार्क रॉयल बेंगॉल टाइगर के कुछ आखरी कुदरती ठिकार में से एक है एक शिकारी से पर्यावरन की रक्षा करने वाले जिम कोबिक के नाम पर बना ये पार्क सन 1936 में भारत का पहला नैशनल पार्क घोशित किया गया था करीब एक हजार वर किलो मिटर में पहले स्पार्क में पेड़ ओधों और जीवों की बेशुमार किसमें सुरक्षत है यहाँ बाग यानि टाइगर कभी कभान ही देखता है पर टाइगर बटरफ्लाई असानी से नज़रा जाती है इस जंगल में जिस पजड़ी पेड़, शोड़ या रोबस्टा या साल की सबसे ज्यादा भर्मार है उसके पत्ते गर्मिया शुरू होते ही जढ़ने लग जाते हैं पत्ते जढ़ते हैं तो उनमें रहने वाले कैटरपिलर्स यानि इल्या भी नीचे आगिती हैं ये कलगीदार सर्पेंट इगल कबसे इस मुफ्त के बरस्ते शिकार की ताक में था इन्हें वाइट थ्रोटेड किंग फिशल भी खाता है लेकिन जरा तमीज से वो बेबस कैटरपिलर को सुन कर देता है और फिर पूरा का पूरा निगल जाता है राम गंगा के किनारे इस तरह के नजारे आम है देखिए नदी के किनारे लेटा ये मगरमच कितने मजे से धूप सेक रहा है कोल्ड ब्लडड या ठंडे हून वाले इस जीव को अपने शरीर के ताप मान को रेगुलेट करते रहना पड़ता है जब इसका शरीर अच्छी तरह गंग हो जाएगा तब ये पानी में चला जाएगा सतय के नीचे भी इस जिन्दगी की हल चल है पार्क के छोर पर राम गंगा पर एक डैम बनाया गया है जहां नदी एक विशाल जील का रूप ने लेती है जील में कभी बाढ़ते और कभी घटते पानी के कारण बाढ़ का यंदाका आज एक हरे भरे घास के मैदान में बदल गया है जन्दी जीवों को देखने के लिए ये एक कमाल की जगए है जानमर के लिए पक्षी के लिए है लाइफ लैन है गर्वियों के आठ होती है तो हाथियों के जुंड के जुंड इस सनरक्षित उद्यान के बीचों बीच धेकाला के घास के मैदानों में जमा होने लगते है भारती हाथी भले ही अफ्रीकी हाथियों से आकार में छोटे हो लेकिन खुराक इनकी भी जबरदस्त होती है यानि रोजाना करीब सो किलो पत्ते और लगभग सो लीटर पानी हाथियों की दुनिया में मादाओं की हुकुमत चलती है और एक बड़ी उम्र की हथिनी ही हमेशा लीडर होती है और इनके ग्रुप में ज्यादा तर हथिनिया ही होती है ये नंधा नरहाथी बड़ा होते ही दल से बाहर निकाल दिया जाएगा ये अभी जिस उम्र में है वहाँ से आगे सिर्फ अकेला पन ही इसका साथ ही होगा और हथिनियों से इसका मेल मिला सिर्फ बेटिंग सीजन में ही हुआ करेगा बड़ा होकर वो भी इस बड़ी उम्र वाले हाथी की तरह हो जाएगा हाथी भारत के जंगलों का सबसे बड़ा जीव है यहां तक कि टाइगर भी उसके भारी भरकम पैरोट और नुकीले दातों से बचकर ही रहना चाहता है यह लोग हाथी का इंतजार करते हुए थोड़ा घबरा भी रहे हैं क्योंकि हाथी जरा सा भी खत्रा महसूस होते ही हमला कर देते हैं खत्रे तो हाथ समय खत्रा है खत्रा मी लेंगे तो फिर कॉर्वट में चल भी नहीं पाएंगे तोड़ा सा रिक्स तो लेना ही पड़ता है थोड़ा सा डिस्टिन ना लेते हैं दूरी रखते हैं गाड़ी को अपनी हाथ ही आया और आराम से आगे बढ़ गया ये था राम गंगा के किनारे एक और जादुई पल उचे पहाडों से राम गंगा यहां पहली बार हिमाले की तराई में उतर रही है यहां इसका पानी सबसे ज्यादा साफ है यहां बहुत कुछ महसूस होता है बहुत कुछ होता हुआ दिखता है आप यहां बहुत कुछ सीथते हैं कई लोग आध्यात्म की तलाश में गंगा काले मूँ वाले लंगूरों के लिए इस जंगल में खाने की कोई कभी नहीं है किसी शिकारी जीओ की आहट मिलते ही ये लंगूर शोर मचाकर सब को पास आते खत्रे से सावधान कर देते हैं पर फिलहा तो ये लंगूर खाने में व्यस्त है पेड़ों पर लंगूर है तो नीचे कोई और पहरा देने का काम कर रहा है यह है यहां का सबसे बड़ा हिरण सामभार जिसके कान खत्रे की आहट सुनने के यह हर दम खड़े रहते है पास आते खत्रे की हलकी से हलकी आहट भी यह फॉरन सुन लेता है इसी का एक डड़फूक रिष्टेदार है यह चित्तीदार हिरण या चीदल अपनी सुरक्षा के लिए यह सब दल बनाकर एक साथ रहते हैं ज्यादतर हिरणों के सींग अभी बढ़ी रहे हैं जो एक नर्म खाल से ढखे हुए है यहां ढिकाला सफारी कैम के पास नदियों में हाथियों के महावत एक सदियों पुराने रिवाज को अभी निभाते नज़र आ रहे है दिन भर की वहलत के बाद इन हथिनियों का हक बनता है नदी बे नहा कर अपनी थकान उतारने का हाथियों और उनके महावत अक्सर साथ-साथ पले बढ़े होते हैं और इनका ये रिष्टा सालों तक चलता है और ये नहाना नहलाना भी उसी संबंद का प्रतीक है ये इंसान, जीव और नदी तीनों के बेहतरीन तालमेल का पल है शाम होने लगती है तो ये सफारी फिर नहीं है इसे शुरू हो जाती है और अचानक सामहत चिलाकर सब को चेतावी देने लगता है कि सभल जाओ टाइगर चोड़ी छिपे इसी तरफ आ रहा है आखरकार शाम के वक्त लगातार कम होती रोश्णी में टाइगर नजर आ जाता है जंगल का राजा राम गंगा के पानी से प्यास बुझा रहा है कॉबिट नैशनल पार्क में एक और दिन गोज़र गया राम गंगा के किनारे हिमाले की तराई के कॉबिट नैशनल पार्क में इस वक्त सन्नाटा फैल होगा है लेकिन यहां से सर्फ सौ किलोबिटर दूर लोगों की अच्छी खासी चहल पहल है गंगा यहां दून घाटी के तीर्थ नगर रिशी केश में दाखिल हो रही है रिशी केश में भारत के कोने कोने से तीर्थ यात्री आते है और भारत ही रही इसका कर्शन तो पूरी दुनिया के आध्यात्मिक साधकों को यहां खीच लाता है बीटल्स जैसे मशूर रॉक बेंड के अलावा हॉल्वूट के कई फिल्मी सितारे भी यहां आकर रह चुके है आज रिशिकेश योग की केंद्र के रूप में दुन्या भर में वशूर है योग, आयूरवेद और ध्यान साधनाद आज एक बहुत बड़ा कारुबार बन चुके है वैसे अध्यात्म के साधकों के लिए यहां मिठाई की दुकाने भी खुली है यहां के सबसे पुराने आश्रमों में से एक परमार्थ आश्रम आज भी वैदिक साधनाओं का प्रचार प्रसार कर रहा है आश्रम के वैदिक विद्याले के बच्चे हर सुबह गंगा जन्बे प्रतीक स्नाम करने जाते हैं और देखते ही देखते ये स्नान मौज बस्ती में बना जाता है परमार्थ आश्रम में एक वैदिक गुरुकुल और अनेक ध्यान के इंद्र चलाए जा रहे हैं दुम्या भर से आने वाले साधकु के लिए आश्रम में रहने और खाने का भी पूरा इंतजाब है चिदारंद सरस्वती जी का पूरा बच्चपन इसी आश्रम में बीता है और अब वो इस आश्रम के गुरु है और पूरे आश्रम को चला रहे है परमार्थ आश्रम का एक विशेश आकर्षण इसकी लाइब्रेरी है जहां वैदिक शोध सामगरी साजों कर रखी गई है स्वामी जी को इस बात पर गर्व है कि उनके आश्रम का पाठिक्रम लगभग चार हजार साल पुराने रिगवेद पर आधारित है ये शाहिद दुनिया का सबसे पुराना स्कूल से लेबस है रिगवेद विश्व का एक सबसे पुराना पाठ है इसमें प्राची इन संस्कृत भाषा में देवी देवताओं को समर्पित सुन्दर दिव्य मंत्र है ये वेद हमें जीवन का उदेश बताता है कि ये जीवन और अधिक पाने के लिए नहीं है बलकि जीवन को भरपूर जीने की प्रेरणा देता है भारत की प्राचीन परंपरा के अनुसार यहां भी वैदिक अक्षाय आस्मान तले पीपल या नंदी विर्क्ष के नीचे ही लगती है हमारे वेद आज भी उतने ही सचे हैं और हमेशा रहेंगे यह हमें संसार और इसे रचने वाले के बारे में बताते हैं आज हम संसार बनाने वाले को तो पूछते हैं लेकिन उसके बनाए संसार को भूल गया है हमें ने इस धर्थी की परवा है ने इसकी हवा, पानी, पेड़ों और पाड़ों की गंगा आज खत्रे में हैं और ये खत्रा कहीं आस्वान से नहीं आ रहा है यह हम इंसानों के करने हैं जो इसकी पूजा तो करते हैं लेकिन साथिसाथ इसे अंधा धुंद प्रदूशित भी किये जा रहे हैं रिशीकेश पहुचते पहुचते गंगा पर प्रदूशन का बुरा आसर नजर आने लगता है यहां से गंगा नदी में इनसान और फैक्टरीज की गंदगी भारी मात्रा में समानी चुरू हो जाती है गंगा जल की पवित्रता वे आज भी करून की आस्था है लेकिन सच ही है कि यहां से आगे के सफर में गंगा न सर्थ भारत बलके दुनिया की एक सबसे प्रदोशित नदी बनती चली जा रही है आप लोग इधर करते चाहिए बाकी लोग इधर करिए सारे बारे-बारे से एक-एक कोना साफ करें हर कोना साफ होना चाहिए गंदगी चाहे अंदर की हो या बाहर की वो ना हमारी सेहत के लिए अच्छी है ना हमारे वातावरण की सेहत के लिए हम इन बच्चों को परियावरण का रक्षत बनने का प्रशिक्षन दे रहे हैं क्योंकि हमारी शार्ष्त्र भी यही सिखाते हैं रिगवेद कहता है ये धर्ती हमारी माता है ये है हमारी संस्कृती और यही हम इन्हें सिखाते हैं कि सिर्फ प्रार्थना करने के बजाए तुम पर्यावरण को भी स्वच्छ रखो आश्रुब में विध्यार्थियों के एक दूसरे संवों को वैदिक जीवन शेरी सिखाई जा रही है अपनी सांसूं पर ध्यान लगाईए उनके साथ एक हो जाईए योग साधना के फायदों को समझकर दुनिया भर से अध्याक्म के साधक यहां आते हैं हिमाले की शुद्ध हावा में सांस लेते हुए गंगा की नस्दीकी के सुखब लहसास को महसूस करते हुए ध्यान लगाते हैं साध्वी भग्वती सरस्वती भी ऐसी ये एक साध्य का है पश्चिमी जीवल चैली को छोड़कर यहां आकर बसी साध्वी जी आज परमार्थ आश्रम से जी जान से जुड़ी है दुख की बाद है कि पश्चिम में ज्यान के नाम पर हमें सिर्फ जानकारी दी जाती है या वैदिक या भारती पद्धती से हमें तथ्यों के साथ दिव्य सत्य का ज्यान भी होता है योग और ध्यान अलग नहीं है योग का अर्थ है इश्वर के साथ चुड़ना और ध्यान उस तक पहुंचने का सबसे अच्छा रास्ता है पर्मार्थ आश्रम में ये हर रोज का कारिक्रम है आज 21 सदी में दुनिया भर के लोग योग और वैदिक अध्यात्मिक उपचार के जंदगी बदल देने वाले फायदों को महसूस कर रहे है इनके गवा खुद गंगा किनारे बैठे महा योगी शिवशंदर भागवान है वो हजारों सालों से अलग लग रूप में ये सब होता देख रहे हैं इसके बाद गंगा दाखिल होती है उत्तराखंड राज्य के तीर्थ नगर हर द्वार में इस देव भूमिवेक गंगा की यात्रा यहीं खत्म होती है और अब वो प्रवेश करेगी उत्तर भारत के मैदालों में हर द्वार का वरणन हिंदूं के सबसे पुराने ग्रंथों में मिलता है हर आस्थावान हिंदू की इच्छावती है कि वो जीवन में कभी न कभी हर द्वार ज़रूर आए कुम्भ का वेला दुनिया का सबसे बड़ा वेला है जिसमें भाग लेने के लिए लाखों लूग हर द्वार आते हैं और हर की पौडी में डुपकी लगा कर पुर्ले गबाते हैं गंगा का ये पवित्र घाड हजारों साल से अंगिनत भक्तों की भक्ती भावना का गवार रहा है गंगा के इन घाटों पर आपको हर तरह के रीती रिवाज नजर आएंगे कोई यहां किसी के जन्द की खुशी मनाने आता है और कोई किसी अपने की आखरी रस्नों को अदा कर ने तो कोई गंगा में डुपकी लगा कर अपने पाट थोने दिन धलने पर गंगाजी के मंदर के दरवाजे बंध होने से पहले ये शहर हर रोज गंगामया की आरती करता है इसके लिए गंगामा की सुंदर मूर्ती को लाकर हर की पौडी की सिलियों पर रखा जाता है फिर पुजारी प्राचीन वैदिक मंतरों का उचारण करते है और इस तरह आरती शुरू हो जाती है तेयल से भरे दियों की पवित्र रोशनी से गंगामया का तिलक किया जाता है